Board exam ki copy me page khali chhut jaye यानी कॉपी पूरा ना भरे तो क्या होगा, नंबर मिलेगा या नंबर कटेगा? कॉपी भर जाने का या फिर खाली रह जाने का रिजल्ट पर, मार्क्स पर, नंबर पर क्या असर पड़ता है, इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं। पहले तो मैं आपको बता दूं कि मैं खुद भी एक टीचर हूं और कई साल से board exam ki copy भी चेक कर रहा हूं। कॉपी चेक करने के दौरान हमारे सामने तरह तरह की कॉपियां आती रहती हैं। हज़ारों कॉपी ऐसी भी हमारे पास आती है जिनमें कॉपी के सारे पेज भरे हुए नहीं होते हैं, बल्कि कई पेज खाली भी रहते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है, उनका नंबर कटता है या फिर जितना मिलना चाहिए उतना नंबर मिलता है? चलिए आपको बताते हैं ताकि आप अपने board exam में कॉपी लिखने के दौरान इन बातों का ध्यान रख सकें। देखिए, कॉपी में पेज खाली रहने के मामले दो तरह के होते हैं। पहला तो मामला यह है कि board exam के दौरान कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी कॉपी में आंसर लिखते तो हैं पर गलती से बीच में एक या दो पेज खाली छूट जाता है। और ऐसा तब होता है जब गलती से आप एक पन्ना की जगह दो पन्ने पलट देते हैं, तीन पन्ने पलट देते हैं। ऐसे केस में क्या होता है कि कॉपी के शुरुआत में भी आंसर लिखा हुआ है, लास्ट में भी आंसर लिखा हुआ है, लेकिन बीच में दो तीन पेज खाली छूट गया है। तो ऐसे केस में स्टूडेंट्स टेंशन में रहते हैं कि भाई मेरा लास्ट वाला आंसर जो खाली पेज छूटा है उसके बाद जो आंसर मैंने लिखा है वो वाला चेक होगा कि नहीं, उसका नंबर मिलेगा कि नहीं मिलेगा। और दूसरा मामला ये होता है कि भाई जितने क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना था उतना आंसर आपने अपनी कॉपी में लिख तो दिया, पर लिखने के बाद भी कॉपी के आखिरी वाले लास्ट वाले कुछ पन्ने कुछ पेज खाली रह गए, मतलब आपकी कॉपी पूरी नहीं भर पाई। तो अक्सर छात्र इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि board exam ki copy checking में कहीं इसकी वजह से नंबर कट तो नहीं जाएगा ना, मार्क्स कम तो नहीं मिलेंगे, या फिर जो बीच में एक दो पेज खाली छूट गया उसके बाद जो मैंने फिर से आंसर लिखा है वो लास्ट वाला आंसर चेक होगा कि नहीं होगा, उसका नंबर मिलेगा कि नहीं मिलेगा। कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के मन में एक ये भी बात बैठी रहती है कि अच्छे मार्क्स के लिए, अच्छे नंबर के लिए कॉपी का पूरा भरा होना भी जरूरी है। छात्र सोचते हैं कि कॉपी पूरी भरी रहेगी तो बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, कॉपी पूरा नहीं भरेगा, खाली रह जाएगा तो नंबर कट जाएगा। तो चलिए आपके सारे कंफ्यूजन को दूर करते हैं। तो पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने अपने board exam में कॉपी लिखते समय पेज पलटते हुए गलती से एक की जगह पर दो पेज या तीन पेज पलट दिया और उसके बाद भी कई सारे आंसर आपने लिख दिए, मतलब यह हुआ कि आपकी कॉपी में बीच में एक या दो पन्ना खाली छूट गया। तो आपको मैं बता दूं कि board exam ki copy checking में क्या होता है ना कि जो एग्जामिनर होते हैं यानी कॉपी चेक करने वाले टीचर, उनको यह क्लियर इंस्ट्रक्शन, स्पष्ट निर्देश मिला हुआ रहता है कि जब भी वह किसी स्टूडेंट की कॉपी को चेक करें तो उस कॉपी का हर एक पेज, हर एक पन्ना पलटकर ज़रूर देखें, चाहे वह पन्ना, चाहे वो पेज खाली ही क्यों ना हो, ताकि किसी भी छात्र की कॉपी में कोई भी आंसर बिना चेक किया हुआ ना रह पाए। मतलब अगर किसी के कॉपी में 24 पेज हैं तो एग्जामिनर को यह चौबीसों पेज पलटकर देखना होगा और कहीं भी आंसर लिखा हुआ हो तो उसको चेक भी करना होगा। और अगर किसी पेज पर आंसर नहीं लिखा हुआ है तो उस खाली पेज को रेड पेन से क्रॉस कर देना होता है, काट देना होता है। तो बीच में पेज खाली छूट जाने पर लास्ट वाले आंसर चेक ना होने का सवाल ही नहीं उठता। और जब बाकी की कॉपी चेक होगी, बाकी के आंसर चेक होंगे, पूरी कॉपी चेक होगी तो नंबर भी पूरा मिलेगा।
अब दूसरा जो डाउट था हमारा, दूसरा जो मामला था कि अगर हम कॉपी को पूरा ना भर पाए, हमें जितना आंसर लिखना था उतने हमने लिख दिया, फिर भी कॉपी के लास्ट में कई पेज खाली छूट गए, तो क्या इसकी वजह से नंबर कट जाएगा? देखिए, अगर आपने हर क्वेश्चन का आंसर जितने शब्दों में लिखना था उतने शब्दों में लिखा है, जितने वर्ड में लिखना था उतने वर्ड में आपने लिखा है, जितना पूछा गया था उतना भी आपने लिखा है, तो कॉपी आपकी पूरी भरी हो या ना भरी हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब अगर आपका आंसर टू द पॉइंट है, सही है, शब्दों की सीमा भी पूरी की गई है, तो board exam में आपकी कॉपी पूरी भर ही जाए ये ज़रूरी नहीं है। मतलब board exam ki copy checking में आपके आंसर्स की, आपके उत्तरों की गुणवत्ता देखी जाती है, आंसर की क्वालिटी देखी जाती है, आपके लिखने की शैली देखी जाती है, आपकी हैंडराइटिंग देखी जाती है। ये नहीं देखा जाता कि आपने कॉपी को पूरा भरा है या नहीं भरा है। और वैसे भी board exam की कॉपी में किसी भी आंसर में ज़रूरत से ज़्यादा लिखने पर कभी भी ज़्यादा नंबर नहीं मिलता। जितना ज़रूरी है उतना ही लिखना बेहतर भी होता है और जितने नंबर का क्वेश्चन होता है उतना ही नंबर मिलता भी है। मान लीजिए कि अगर कोई क्वेश्चन पाँच मार्क्स का है, पाँच नंबर का है, तो बढ़ा चढ़ा कर लिख देने से ऐसा नहीं है कि एग्जामिनर आपको छः नंबर दे देंगे, उल्टे बढ़ा चढ़ा कर लिखने से नुकसान ही हो सकता है। तो अगर एक लाइन में कहें तो अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है, आंसर सही नहीं है, लिखने का तरीका गलत है, आंसर टू द पॉइंट नहीं है, तो आपकी कॉपी पूरी की पूरी भरी हुई हो तो भी आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेगा। और वहीं अगर आपकी राइटिंग अच्छी है, आंसर सही है, लिखने का तरीका भी अच्छा है, आपने आंसर भी टू द पॉइंट लिखा है, शब्दों की सीमा यानी कि जिस क्वेश्चन का आंसर जितने वर्ड्स में लिखना था उतने शब्दों में उतने वर्ड में आपने लिखा भी है, तो आपकी कॉपी पूरी भरी हो या ना भरी हो आपको फुल मार्क्स हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। कॉपी में पेज खाली छूट जाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से अब आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो कमेंट बॉक्स में लिख डालें, आपकी समस्या का समाधान करने का मैं भरपूर प्रयास करूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।